अपने मोबाइल में गूगल ड्राइव पर कोई भी पीडीएफ फाइल को डिलीट कैसे कर सकते हैं। हेलो दोस्तों, आप भी अपने मोबाइल में गूगल ड्राइव पर कोई भी पीडीएफ को सेव करके रखी हैं, उसको हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो या उसको सीखना चाहते हो तो दोस्तों आप इसी वीडियो को शुरू से लेके एंड तक देख लेना, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप समझाऊंगा तो दोस्तों आपको भी समझ में आ जाएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके पास में बेल आइकन घंटी दिखाई दे रही उसको भी ऑल पर प्रेस जरूर कर देना। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में ड्राइव को ओपन कर लेना। जैसे अपने मोबाइल में ड्राइव को ओपन करोगे तो गाइस आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। उसके बाद गाइस आप अपने मोबाइल में किसी भी पीडीएफ को डिलीट करना चाहते हो तो गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा कोने में कोने में थ्री डॉट का बटन, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करके आपको यहाँ पर नीचे इंटरफेस कर लेना और दोस्तों आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा रिमूव, उस पर आपको क्लिक कर लेना। जैसे उस पर क्लिक करोगे तो गाइस आपकी पीडीएफ होगी वो गूगल ड्राइव से रिमूव हो जाएगी। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर कोने में कोने में थ्री डॉट का बटन दिखाई दे रहा, उस पर आपको क्लिक कर लेना। उसके बाद गाइस आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा बिन, जैसे उस पर आपको टैप करोगे तो गाइस आपको इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। दोस्तों आपने पीडीएफ को डिलीट की होगी तो गाइस आपको यहाँ पर पीडीएफ आपको यहाँ पर दिखाई दे रही। तो गाइस आपको यहाँ पर पीडीएफ को अभी हमेशा के लिए डिलीट करना चाहते हो तो गाइस आपको यहाँ पर थ्री डॉट पे क्लिक कर लेना और गाइस आपको यहाँ पर डिलीट का बटन दिखाई दे रहा, उस पर आपको क्लिक करोगे तो गाइस ये पीडीएफ होगी वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी। यदि आप इस पीडीएफ को डिलीट नहीं करोगे जो जैसे तीस दिन पूरे हो जाएंगे आपकी पीडीएफ होगी वो हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगी। तो गाइस आप भी अपने मोबाइल में पीडीएफ को डिलीट करना चाहते हो तो इस प्रकार कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों ये वीडियो आपको यूजफुल लगी तो वीडियो को लाइक जो कर देना और फ्रेंड्स से वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। और दोस्तों आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइबर ज़रूर कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।